सोचिए किस तरह से इस देश में अटल जी, आडवाणी जी, वाजपेयी जी होता रहा, लेकिन दलित पिछड़े आदिवासियों के नेताओं को कितना नीच नजर से देखा जाता है। कल विधानसभा में योगी जी ने जिस तरह से अखिलेश यादव को तुम तराक कहा, पिताजी को लेकर हमला किया कि पिता की इज्जत नहीं किए। लोग पूछ रहे हैं कि आप तो सनातनी कहते हैं, सनातन मतलब वैदिक धर्म के नाम पर सत्ता में है, आप अपने पिताजी के अंतिम संस्कार में नहीं गए। लोग दूसरी तरफ लिख रहे हैं कि अगर साधु हैं अंतिम संस्कार में नहीं जा सकते तो माँ माँ से क्यों मिलते हैं, घर क्यों जाते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi से एक प्रेरणा लेनी चाहिए। उनकी माताजी का परिनिर्वाण हुआ, न बाल मुड़वाया, न केस कटवाया, न कोई भोज हुआ, देखे कोई भोज भात, उसी दिन वो काम पर लग गए। लेकिन इस देश का न संतानवे परसेंट हिंदू अपना जमीन बेचकर कर्जा लेकर मृत्यु भोज करता है, तेरह दिन तक कोई काम नहीं करता है। modi जी से सीखिए। modi जी से दो बातें सीखने वाली है, कर्मकांड से दूर, और बाबाओं को हमेशा वो अपने से नीचे बैठाते हैं, जो साधु होते हैं, जो पुजारी होते हैं। उनकी माता जी, उन्होंने बाल मुड़वाया, दाढ़ी मुड़वाई, कर्मकांड कोई किया? योगी जी अपने पिताजी से के अंतिम संस्कार में नहीं गए। और अखिलेश यादव को देखिए, वो सारे कर्मकांड करते। इसलिए मैं कह रहा हूं आप पिछड़े हैं, दलित हैं, आदिवासी हैं। इस देश के जाट, गुर्जर, पटेल, मराठा, राजपूतों तक को modi जी से सीखना चाहिए। न बाल मुड़ाया, न तेरह दिन का कर्मकांड किया, अगले ही घंटे वो काम पे चले गए। ये बहुत जरूरी है। शुक्रिया modi जी, आपने कम से कम इस तरह के अंधविश्वास पर, कर्मकांड पर झाड़ू चलाया है। बाल तक नहीं मुड़वाया है उन्होंने। इस देश के संतानवे परसेंट हिंदू गरीब हो जाते हैं मृत्यु भोज में। शादी ब्याह का तो समझ में आता है कि खुशी है, लेकिन अपने माता पिता, अपने करीबियों को गंवाने के बाद भी आप अगर गरीब हो जाएं तो आप पर सोचना तो बनता है। खैर आगे चलते हैं। सोशल मीडिया पर लगातार चर्चा है, CONGRESS को अब ज्ञान आने लगा है। पचास परसेंट सीटें उसने अपने पार्टी में रिजर्व कर दिया S C S T O B C के लिए, लेकिन सारे डिसीजन अभी भी सवर्ण लेंगे। मीडिया वाला डिसीजन कौन लेगा? जयपाल, जयराम रमेश, ब्राह्मण समाज से। तो देखते हैं क्या बदलाव होता है ग्राउंड पर। लेकिन मैं अभी भी कह रहा हूं, CONGRESS को जो भी वोट मिल रहा है वो S C S T O B C का, किसान जातियों का, जनरल कैटेगरी के लोग वोट अभी भी BJP को दे रहे हैं, लेकिन थोड़ा बहुत टूट रहा है। सोचिए, नेहा राठौर राजपूत हैं, उनको किस तरह से नोटिस भेजा गया। मनीष सिसोदिया राजपूत समाज से हैं, उनको अब गिरफ्तारी की बात हो रही है सी बी आई से। तो ठाकुर समाज हमेशा न्याय करता रहा है। जाट, गुर्जर, पटेल, मराठा तो रेस से बाहर थे, ठाकुरों को भी ये साथ नहीं रखना। इकोनॉमिक वीकर सेक्शन में उनके लिए कानून बना दिया, पांच एकड़ होगा तो आरक्षण नहीं मिलेगा। अब उनके लोग जेल जा रहे हैं। सोचिए, जो ठाकुरों के साथ ये कर सकते हैं वो दूसरे हिंदू के साथ क्या कर सकते हैं। और ये वीडियो देखिए।
तो वंदना होते हुए बोल रहा कि राई क्यों बजा रहे हो, हालांकि राई नहीं बजा रहे थे। फिर वो मारपीट करने लगे, माँ बहन की गाली देने लगे। फिर हमने रोका कि महाराज जी आप अपने घर पे जाइए, तो उन्होंने हमारे चाचा जी को मारा। चाचा जी को मार रहे थे वो, तो हमने उनको रोका तो उसने मेरे को भी मारा। ऐसे चार पांच आदमन का मारा है। फिर उनके घर के पास गए थे हम बताने के लिए कि देखो आपका लड़का क्या कर रहा है। तो वो आए और फिर उन्हें बताओ हमने कि मार रहे, वे पीट रहे, माँ बहन की गाली भी दे रहे थे।
हाँ भैया।
तो ऐसा किया, सालग्राम गर्ग आए थे और पिस्टल लेके आए थे, एक फायर भी किया उन्होंने, एक फायर किया, हाँ फायर किया और छाती पे अड़ाए थे वो, छाती पर अड़ा रखे थे। मैंने भी बोला कि जितना तेरी माँ ने दूध पिलाया है तो मार के दिखाई है छाती।
धीरेन्द्र शास्त्री के खिलाफ किस तरह से BAHUJAN सुनील बैरसिया जी के सामने ये हैं, किस तरह से इन्होंने अपनी बात सुनाई है। तो ये तस्वीरें हैं जो सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा वायरल हैं। और ये देखिए, लालू यादव जेल में बंद कर दिए गए थे और विजय माल्या दस हजार करोड़ लेकर फरार है। भाजपा नेता का भाई उमेश हत्याकांड का मास्टरमाइंड है। जो पाल की जो हत्या हुई है इलाहाबाद में, उसमें BJP के मुस्लिम नेता का भाई मास्टरमाइंड है। मैंने एक वीडियो भी बनाया। ट्रेंड लगातार कोशिश हो रही है कि इस देश में मुसलमानों को अब हत्यारा ठहराया जाए, तमाम S C S T O B C की जातियों को मरवाया जाएगा ताकि मुसलमानों के प्रति नफरत फैले। ये नया एक मुस्लिम ट्रेंड आया है। और दिल्ली के लोकप्रिय शिक्षा मंत्री जी की गिरफ्तारी modi जी की पुलिस मुस्तैदी के साथ तैनात है। और ये बाबा की तस्वीरें देख लीजिए, इसको किसी ने गौ सेवा के लिए जमीन दी, इसने इक्कीस करोड़ में बेच दिया। <laughs> सोचिएगा जरूर। और धीरेन्द्र शास्त्री के खिलाफ बड़ा प्रदर्शन हुआ है। और ये देखिए दिलीप, एक ट्वीट देखिए, एक हजार ब्राह्मण बिजनेस ब्राह्मण बिजनेस समिट हो रहा है गुजरात में। आज दिल्ली में ब्राह्मणों की बड़ी रैली हो रही है, तो कौन जातिवाद कर रहा है? और सोचिए, एक बच्चा और एक बुजुर्ग को कार घसीटते हुए ले गई है डंपर। हम वीडियो नहीं दिखा सकते, स्क्रीनशॉट देखिए। और तूफानी सरोज एम एल ए हैं, इन्होंने पूरा लिस्ट जारी कर दिया है कि कौन लोग यूपी में ज्यादा कोहराम मचा रहे हैं। और योगी जी का झूठ पकड़ा गया है। पी सी एस के परिणाम में उन्होंने कहा था कि दो हज़ार पंद्रह में एस डी एम जो बने थे उनकी संख्या को दो हज़ार चौदह पंद्रह में पी सी एस का परिणाम क्रमशः दो हज़ार चौदह में तेरह, दो हज़ार पंद्रह में एक यादव समाज के बच्चे एस डी एम बने। आज मुख्यमंत्री ने सदर में अखबार की कटिंग दिखाकर प्रदेशवासियों को कोरा झूठ बोला कि दो हज़ार पंद्रह में छियासी और छप्पन यादव एस डी एम बने थे। ये फ्रॉड है, झूठ है। और ये है शालीग्राम से लगातार दो दो हाथ करने वाले मुकेश अहिरवार, उनका एक वीडियो सुनिए।
और मैंने तो कभी सुना है कि छक्का, तो विधानसभा में अखिलेश यादव छक्का कह रहे हैं योगी जी को, क्योंकि योगी जी ने उनसे पहले उनको छक्का कहा था। और ये देखिए, सोचिए BAHUJAN CONGRESS की पाप देखिए, राजस्थान में अशोक गहलोत और PRIYANKAGANDHI की आलोचना करने पर सतपाल तंवर को जेल में डाल दिया गया, लेकिन बाकी लोगों को जेल में नहीं डालेंगे। छतरपुर में लगातार धरना प्रदर्शन हुआ है, सोशल मीडिया पर ये सारी खबरें वायरल है। और अंत में मध्य प्रदेश में, ये खबर कोई नहीं दिखाएगा आपको, मध्य प्रदेश में तकनीशियन की भर्ती निकली है, उसमें समान को सात, जनरल को सात, ई डब्ल्यू एस को एक सौ सत्रह, अनुसूचित जाति को दो, अनुसूचित जनजाति को दस, अन्य पिछड़ा को बीस, कुल पद एक सौ छप्पन। ये इकोनॉमिक वीकर सेक्शन मतलब ब्राह्मण समाज को एक सौ सत्रह पद दे दिए गए हैं। और गुरु घासीदास जी की जन्मस्थली बड़ौदा बाजार चंद्रशेखर रावण तमाम BAHUJAN समाज को एकजुट कर रहे हैं। तो ये आज की कुछ बड़ी खबरें थी जो आप पर प्रतिक्रिया है। दो बातें अपनी तरफ से कहना चाहता हूं कि सावधान रहिएगा। पूरे देश में मुसलमानों को जिस तरह से सिंपैथी मिल रही थी क्योंकि उनको उन पर अत्याचार हो रहा था, अब मुसलमानों को आतंकवादी पहले साबित किया गया, अब दलित पिछड़े आदिवासी किसानों की हत्या करवाई जाएगी ताकि उनके प्रति नफरत बढ़े। और वहीं modi जी से सीखिए, कर्मकांड में मत फंसिए। जो योगी जी कह रहे थे कि पिता का अपमान किया, अखिलेश यादव तो सारे कर्मकांड किए हैं। और वही दूसरी बात है कि टीवी अखबार ने अब अपना चरित्र बदल दिया है। अब वो आपको दर्शक चाहिए उसको, जो कि इस देश के संतानवे परसेंट लोग हैं, तो उसके हक अधिकार की तो बात नहीं करेगा, आपको एंकर नहीं बनाएगा, लेकिन आपको दर्शक बनाना चाहता है, इसलिए आपके पैनलिस्ट को वो बुला रहा है। आप उनसे नौकरी मांगिए, एंकर बनाइए, संपादक बनाइए, तब उनके चैनल को देखिए। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।